नमस्कार साथियों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि HCS की जो ऑफिशियल आंसर की है वो भाई साइट के ऊपर आ चुकी है। इसके साथ में साइट के ऊपर नोटिस भी आया है कि 27 जुलाई तक जिसको भी कोई भी Objection है किसी भी क्वेश्चन के अंदर, तो वो भाई अपना Objection डाल सकता है। आइए बिल्कुल आपके सामने दिखाते हैं कि कैसे आपको भाई Objection डालना है, कैसे आपको भाई ऑफिशियल आंसर की डाउनलोड करनी है। चलते हैं भाई हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन की वेबसाइट के ऊपर और इसके ऊपर करते हैं भाई हम क्लिक। इसके बाद सबसे ऊपर आता है click here to submit the objection for the wrong answer. भाई आप यहीं पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आप आगे की तरफ चलेंगे और यहाँ पर लिख रखा है कि click here to submit the objection if any. तो ये भाई थोड़ा थोड़ा इस कलर के अंदर किया गया है। तो यहाँ पर भाई यहाँ पर आपको डालना है अपना एप्लीकेशन आईडी। भाई एप्लीकेशन आईडी आपको डालनी है, डाल देते हैं भाई। और इसके साथ में भाई आपको डालना है इसके अंदर, यहाँ पे नीचे डेट ऑफ बर्थ मांगता है, यहाँ पर आपको भाई रोल नंबर डालना है, ना कि आपको डेट ऑफ बर्थ भाई। ठीक है भाई, तो हम डाल देते हैं भाई। ये हमारा कंप्लीट हो गया और हमारे सामने खुल गया भाई बिल्कुल जो आपकी आपका देखिए भाई यहाँ पर आंसर की अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर जनरल स्टडीज़ का जो आपका सैंपल पेपर दिया गया है और उसके साथ में आंसर की भी दी गई है, सी सेट की भी आंसर की है और आपकी जीएस के पेपर की भी आंसर की है। तो पहले तो आप यहाँ से अपने मार्क्स हैं भाई वो चेक करें भाई कितने आपके हो रहे हैं, और आपको अगर Objection लगता है तो आप Objection के बारे में हम आपको बता देते हैं। यहाँ पे प्रोसीड पर हम जाते हैं, उसके बाद आगे की तरफ हमारी ये खुलेगा। आपको जिस क्वेश्चन के ऊपर भी Objection है, देखिए भाई हंड्रेड क्वेश्चन दिए गए हैं आपके, आपको जिस क्वेश्चन के ऊपर भी Objection है, जनरल स्टडीज के हैं, उसके साथ में सी सेट का भी मिलेगा यहाँ पर, ये सी सेट के हो गए भाई। तो जिस भी क्वेश्चन के ऊपर आपको Objection है आप अपना Objection यहाँ पर डाल सकते हैं भाई। ये रेज और व्यू Objection, चलो भाई इसको खोल के बता देते हैं। मान लेते हैं सेकंड क्वेश्चन पे हमें डालना है, तो select the objective objection type, किस प्रकार का भी आपको Objection डालना है। यहाँ पे प्रश्न गलत है या फिर सिलेबस से बाहर है या फिर सभी, सभी ऑप्शन गलत हैं या फिर मल्टीपल करेक्ट आंसर है, तो जो भी आपको यहाँ पर लगता है वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं भाई। इसके बाद देखिए भाई रीजन आपको डालना है कि भाई क्या आपको रीजन क्या लग रहा है, Objection आप क्यों डालना चाहते हैं, आप अपना फैक्ट लिखिए भाई। 500 करेक्टर के अंदर मैक्सिमम लिख सकते हैं। और जो भी आपको सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट जैसे कि एनसीईआरटी की बुक हो गई, या फिर ये नहीं कि भाई कोई लोकल बुक नहीं चलेगी, कोई अच्छी बुक होनी चाहिए कि जो भाई मानी जाए, फॉरेन राइटर की कोई बुक हो या फिर आपकी भाई कोई एनसीईआरटी की बुक हो, तो ये ऐसी बुक भाई आपकी चल जाती हैं, जैसे कि लक्ष्मीकांत का भी चल जाता है, ठीक है। तो बुक अच्छी होनी चाहिए भाई जिसके अंदर हो, और वहाँ पर आपको यहाँ पे अटैच करना है और इस तरीके से आपको ऑथर नेम और ये सब भाई आपको उसके अंदर आ जाएंगे और आप डाल सकते हैं। इस तरीके से आप Objection डाल सकते हैं। 27 जुलाई आपकी लास्ट डेट रहेगी, उस डेट तक आप अपना Objection डाल दीजिए भाई, ठीक है। तो पेपर भी बता दिया है, आंसर की भी बता दी है और Objection भी कैसे डालना है वो सब भी बता दिया है। तो 27 जुलाई तक अपना ये काम करें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें भाई, इसके साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जितनी भी जो अपडेट हैं आप तक जो पहुंच रही हैं वो तभी पहुंचेगी जब आप चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन का बटन प्रेस करेंगे। तो वीडियो को लाइक कीजिए भाई और आज की वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं क्योंकि इन्फॉर्मेशन कंप्लीट हो चुकी है। धन्यवाद।